दोस्तों, सबसे पहले ये वीडियो आप पूरी देखना, थोड़ी सी बड़ी वीडियो है, देखना पूरी, आपका दिन बन जाएगा, आपकी ज़िंदगी संभल जाएगी। तो सबसे पहली बात तो ये है, जैसे कि आजकल आमतौर पर घुटने का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, नसों में सूजन, नसों में ब्लॉकेज, नसों में ऐंठन, ये सारी प्रॉब्लम खत्म करेगा ये पाउडर। इसके साथ साथ आपके अगर नसों में कहीं पर भी ब्लॉकेज है, साथ ही साथ आपके हार्ट में प्रॉब्लम है, किडनी में प्रॉब्लम है, लीवर में प्रॉब्लम है, यानी फैटी लीवर है, किडनी में पेशाब रुक जाती है, किडनी में पथरी है, या इसमें से कोई भी प्रॉब्लम है आपकी, ठीक है, किडनी लीवर में कोई भी प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन तक है, तो वो भी आपका सही हो जाएगा। फुल बॉडी को ये रिपेयर करने वाला है मेरा नुस्खा। अगर आपने इसका इस्तेमाल कर लिया, आपको जीवन में कब्ज, गैस, अफारा की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको किडनी लीवर की प्रॉब्लम नहीं होगी, हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होगी, ब्लॉकेज की प्रॉब्लम नहीं होगी, बीपी की प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको शुगर नहीं होगा। अगर इनमें से कोई बीमारियां हैं भी तो आपकी वो बीमारियां खत्म होंगी, सिर्फ और सिर्फ इस घरेलू नुस्खे से। इस्तेमाल करिएगा और फुल बॉडी को आप रिपेयर करिएगा। तो सबसे पहली सामग्री इस नुस्खे को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है सबसे पहली चीज़ मेथी दाना। ये क्या करता है, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर किसी का वजन बढ़ा हुआ है तो वजन को भी ये कम करता है। आप देखना आपको रिजल्ट आठ दिन में ही देखने को मिल जाएगा। चाहे कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ हो या बीपी, शुगर, कोई भी प्रॉब्लम है, आपको आठ दिन में ही रिजल्ट इसका मिल जाएगा। इनमें से, इन बीमारियों में से कोई भी प्रॉब्लम है, आप देखना आपको देन देयर रिजल्ट मिलेगा देखने को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पाँच कटोरी ले लिया है मेथी दाना। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को लिख करके मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ से आप चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पे मैंने पाँच कटोरी ले लिया है मेथी दाना। इसके बाद दूसरी जो सामग्री ली है ये है सौंफ, ठीक है। सौंफ आप सभी लोग जानते हैं अच्छी नींद लाता है, पेट को भी ठंडा रखता है, गर्माहट को बाहर निकालता है, यानी कि गर्म तासीर वालों की गर्माहट को बाहर निकालेगा, आंखों की रोशनी भी बढ़ाता है। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे जीरा। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी ले लिया है जीरा, ठीक है। जीरा आप, अब मैं पूरा नहीं बताऊंगी, नहीं तो फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। जीरा ले लिया एक कटोरी, यहाँ पे ले लिया है अजवाइन, तो मैंने अजवाइन लिया है करीबन दो कटोरी। सारी सामग्री आपको घर में बनाना है और ये आप जो इतना रेशियो देख रहे हैं ना, ये मैं अपने लिए बना रही हूँ और मैं ऐसा चूरन हमेशा ही बना करके रखती हूँ। तो यहाँ मैंने ले लिया है दो कटोरी भर करके अजवाइन। अब मैंने ये ले लिया है सौंठ, तो मैंने यहाँ पे ये सौंठ करीबन ले लिया है सौ ग्राम, ए दो सौ ग्राम, दो सौ ग्राम मैंने यहाँ पे सौंठ ले लिया है, यानी कि जो जिंजर अदरक को सुखा करके सौंठ बनाया जाता है, तो मैंने 200 ग्राम सौंठ ले लिया है। और मैंने ले लिया है काली मिर्च। ये देखिए, अगर आप ये काली मिर्च चम्मच से नापेंगे तो ये करीबन चार से पाँच चम्मच भर करके, जिससे हम अपने घर में यूज करते हैं चम्मच दाल चावल खाने में, तो उस चम्मच से नापेंगे तो आपको करीबन चार पाँच चम्मच ये पड़ जाएगा काली मिर्च। अब इसके बाद में करीबन तीन से चार चम्मच हमें लेना है ये लौंग।
ठीक है, ये लौंग लेना है तीन से चार चम्मच। अब इसके बाद में अगली जो सामग्री है ये है दोस्तों काला नमक। एक बार इस नुस्खे का ज़रूर प्रयोग करना, आप मुझे धन्यवाद देने ज़रूर आएंगे लौट करके मेरी वीडियो में, ये मेरा आपसे वादा है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है काला नमक करीबन 100 ग्राम, और इसके बाद मैंने ले लिया है दालचीनी की लकड़ी यानी कि सिनेमन। तो दालचीनी की लकड़ी मैंने करीबन पाँच से छः डाल दी है, मेरे पास और थी नहीं, आपके पास है तो और भी डाल लेना। करीबन 200 ग्राम दालचीनी की लकड़ी आप इसमें डाल लीजिए। चलिए अब इसके बाद में आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को हम रख देंगे एक साइड में। अब इसके साइड में हमें चाहिए क्या, ये है दोस्तों आंवला। ठीक है, ये मैंने आंवला घर पर ही सुखाए थे, यानी कि आंवला ले करके उसको धूप में सुखा लिया था, आपको मार्केट में भी मिल जाएगा ये आंवला। आंवला में आप सभी लोग जानते हैं भरपूर मात्रा में vitamin C, calcium, iron, vitamin, phosphorus phosphorus है, ठीक है, काफ़ी सारे इसमें पोषक तत्व होते हैं। ठीक है, अब इसके बाद यानी कि फाइबर भी होता है इसमें। ये हमारे बालों के लिए, आंखों के लिए, शरीर के लिए, हार्ट के लिए, लीवर के लिए, किडनी के लिए, हाथ पैरों के दर्द के लिए, नस नाड़ियों के लिए बहुत अच्छा होता है। सुपर यानी कि सुपर से भी सुपर होता है ये आंवला। ठीक है, अब हमें क्या करना है, आप इसकी जगह पर आंवला पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप शुद्ध चीज़ों का प्रयोग करेंगे तो मैं सच बता रही हूँ आपको हंड्रेड परसेंट आराम मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि आंवला भी बड़ा है, अगर इसको मिक्सी के जार में डालेंगे तो मिक्सी का जार टूट जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसे इमाम दस्ते में डाल करके जो बड़े-बड़े टुकड़े हैं ना, इमाम दस्ते में डाल करके इसको हम थोड़ा सा छोटा-छोटा कर लेंगे। अगर आपके घर में इमाम दस्ता नहीं है तो अदरक कूटने वाला होगा, वो भी नहीं है तो कोई भारी बर्तन ले लीजिए और पॉलीथीन में डाल करके इसको कूट लेना, किसी भी चीज़ से कूट लीजिए, भारी चीज़ से। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्या किया है, इसमें आंवला ले लिया है इमाम दस्ता में, और ले लिया है काला नमक, दालचीनी और डाल दिया है ये सौंठ। तो इसको हम साबुत नहीं पी सकते हैं, तो चलिए अब इसको हम क्या करेंगे, कूट करके इसको हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। चलिए इसको हम कूट लेते हैं। दोस्तों आप सभी लोग आए हैं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber channel पर। इस वीडियो को अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, वीडियो को लाइक करना और दोस्तों में शेयर कर देना। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक मेरे पेज को फॉलो जरूर कर लेना और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो इतनी यूजफुल है कि मैं आपको बता दूं कि हर किसी बंदे के काम में आने वाला वीडियो है। ये नुस्खा बहुत बेहतरीन है, आप खुद जब इसको इस्तेमाल करेंगे तो मैं सच बता रही हूँ, आप खुद मुझे धन्यवाद बोले रह नहीं सकते हैं। चलिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसके सारे टुकड़े मैंने छोटे-छोटे कर लिए हैं, आंवला के और सौंठ का, काला नमक का, दालचीनी का। और अब छोटे टुकड़े जब हो गए हैं तो इसको हम मिक्सी के जार में डाल करके इसको हम पीस लेंगे, यानी कि एक बारीक सा पाउडर बना लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बारीक हो चुका है। तो इसको हम पीस करके एक अलग थाली में रख लेंगे, या यूँ कहें कि हम इसको डब्बे में भर करके रख लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसी तरीके से पूरे आंवले को पीस लूँगी मिक्सी के जार में डाल कर। अगर आप अपने हाथों से इसको बनाओगे तो बिल्कुल शुद्ध पाउडर आपको मिलेगा। अगर आप किसी चक्की में पिसवाने जा रहे हैं तो वहाँ पर अपनी आंखों के सामने पिसवाना, ताकि आपको इसका पूरा बेनिफिट मिल सके। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पूरा चूरन यानी पूरा आंवला और काला नमक और दालचीनी और सौंठ पाउडर पूरा पीस लिया है। इसको हम अलग रख देंगे एक थाली में। ठीक है, अब इसके बाद में हम इसको जो अजवाइन लिया था और ये मेथी दाना, ये सारी चीज़ें इसको भी हम पीस लेंगे, यानी कि मिक्सी के जार में डाल करके इसको भी हम पीस लेंगे। दोस्तों ये वीडियो बहुत अच्छा है, इसलिए इस वीडियो में लाइक भरपूर मात्रा में मुझे मिलने चाहिए, ताकि मुझे पता चलेगा कि आप लोग वीडियो कैसी पसंद कर रहे हैं। मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छी वीडियो बना करके लाती हूँ, ताकि आपको फ़ायदा करे, नुकसान नहीं करे, फ़ायदा ही फ़ायदा करे। ये बहुत अच्छा नुस्खा है। जिन माताओं बहनों का पीरियड खुल करके नहीं आता है तो वो लोग भी अगर इसको लेंगे तो उनका पीरियड खुल करके आ जाएगा। और जिन माताओं बहनों को यानी कि गर्भधारण नहीं कर पा रही हैं, ठीक है, कंसीव नहीं कर पा रही हैं, उनके यानी कि यूट्रस में यानी कि आपके ओवरी में अगर स्वेलिंग, बच्चेदानी में स्वेलिंग है, सूजन है, आप इसको खाइए, आपकी सूजन जड़ से ख़त्म होगी। ये मैं आपको बता दूं खुले शब्दों में, ये आपके सिर से लेकर पैर तक की एक एक नस नाड़ी, एक एक बॉडी पार्ट को रिपेयर करेगा और आपकी फुल बॉडी को एनर्जी पूर्वक कर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाउडर मैंने पीस करके इसको छान लिया है ताकि हमें बारीक पाउडर मिल सके। ये सारी सामग्री जब आप इसको पाउडर बनाएं तो सबसे पहले धूप में दिखा लें। अगर धूप नहीं है आपके यहाँ, यानी कि धूप में सुखा लें, अगर नहीं है तो थोड़ा कढ़ाई में डाल करके इसको रोस्ट कर लेना ताकि अच्छे से पिस सके, पिस सके, यानी कि पीसने में ये मदद करेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये एक दिन प्रोसेस किया था, ये मैंने पाउडर बनाया था और बना करके इसको मैंने अलग रख दिया था। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने फिर क्या किया है, ये जो मैंने आंवला का पाउडर जो पीसा था इसको मैंने बना करके रख लिया था एक डब्बे में भर करके, ताकि मैं आपको दिखा सकूं। तो मैंने अब क्या किया है, ये सारा पाउडर इसी में मिक्स कर दिया। ठीक है, जो हमने इमाम दस्ते में डालकर कूटा था उसको मैंने पीस लिया था और उसी को मैंने इसमें मिला दिया है। ठीक, जो मेथी थी दाना था उसमें मैंने मिला दिया है। अब इसमें हम अगली जो सामग्री डालेंगे, ये दोस्तों क्या है, अर्जुन की छाल का पाउडर। अब अर्जुन की छाल का पाउडर कैसे घर पे बनाते हैं उसका वीडियो मेरे चैनल पर मिल जाएगा, NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber channel पर आपको मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब पर नम्रता भदौरिया सर्च करोगे तो आपको मेरा चैनल दिख जाएगा। फेसबुक पर भी इसी नाम से चैनल है तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने करीबन दो कटोरी, दो नहीं बल्कि डेढ़ कटोरी मैंने इसमें डाल दिया है अर्जुन की छाल का पाउडर। मेरे पास इतना ही था, अगर आपके पास में और है ना तो आप इसमें करीबन दो से तीन कटोरी अर्जुन की छाल का पाउडर मिला लेना। ये मेरा घर का बना हुआ है तो इसलिए मैंने इतना ही डाल दिया है।
बाजार का मैंने इस्तेमाल नहीं किया है। अगली जो सामग्री है ये हम डालेंगे क्या, हल्दी पाउडर। अच्छा, अर्जुन की छाल की बात करें तो अर्जुन की छाल हमारे कैल्शियम को पूरा करता है। हमारे शरीर में जो कमजोरी थकान रहती है, अगर आप अगर आप थोड़ा सा चलते हैं, हाँफ जाते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, थक जाते हैं, आपको कमजोरी थकान महसूस होती है, ये अर्जुन की छाल आपकी कमजोरी थकान को दूर करेगा, क्योंकि ब्लड का संचार अच्छा करेगा, आपके हार्ट में ब्लॉकेज नहीं बनने देगा। अगर आ, मैं आपको बता दूं, अगर 40-50 परसेंट आपकी ब्लॉकेज है हार्ट में तो उसको ये ख़त्म कर देगा। यहाँ मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है करीबन दो कटोरी। तो हल्दी पाउडर होता है एंटीबायोटिक, ये आपके शरीर में एंटीबायोटिक की तरीके से काम करेगा। अगर आपके शरीर में फैटी लीवर यानी कि लीवर में फैटी लीवर की प्रॉब्लम है, लीवर में स्वेलिंग है, उसको भी ये सही करेगा। मैंने आपको बता दिया एक एक अंग को ये सही करेगा, बहुत अच्छा है। चलिए यहाँ पे मैंने अगली जो सामग्री डाली है ये डाल दिया है थोड़ा सा मैंने हींग। मेरे पास में 10-20 रुपए वाली डिबिया थी, उतनी मैंने हींग इसमें डाल दी है। क्यों? क्योंकि डाइजेशन के लिए। इससे क्या होता है, हमारा जो पाचन तंत्र है बहुत अच्छे से काम करेगा। आप कुछ भी खा लेंगे, कुछ भी खा लेंगे, आपका सारा खाया पिया पच जाएगा। आपके ना तो पेट में गैस बनेगी, ना कब्ज बनेगा, ना अफारा बनेगा। अब बहुत से भाई बहन आजकल के समय में बहुत ढेर सारी दवाइयाँ खाते हैं, उससे उनका होता है बहुत सारा साइड इफेक्ट उनके शरीर में। आप इस चूरन को भी खाइएगा, आपके जो दवाइयों का साइड इफेक्ट है उसको ये ख़त्म कर देगा, आपके पूरे शरीर को डिटॉक्स कर देगा। आप भूल जाएंगे कि कभी आपके घुटने में दर्द था, कमर में दर्द था, जोड़ों में दर्द था। आप भूल जाएंगे आपकी नसों में कभी ब्लॉकेज था। आप भूल जाएंगे कभी आप हार्ट पेशेंट थे। आप भूल जाएंगे कभी आप B.P के पेशेंट थे। आप भूल जाएंगे कि कभी आप डायबिटीज के पेशेंट थे। दोस्तों, मैं इतना इसलिए बोल रही हूँ कि ये पाउडर मैं यूज करती हूँ, मैंने अपने घर के लिए बनाया है। और मैं आपको बता दूँ, मेरी जो 20 साल की बेटी है वो भी इस पाउडर को खाती है, और मैंने इस पाउडर को बनाया था तो वो भी एक डब्बा पूरा दो किलो का भर करके ले गई अपने साथ में, क्योंकि इसको बच्चे बड़े सभी लोग खा सकते हैं। इससे आपके हार्मोनल चेंज होंगे। जिन बच्चों की लंबाई नहीं बढ़ती है वो भी इसको ले सकते हैं, उनके ब्लड का संचार तेज होगा, उनका शरीर का क्या होगा, विकास होगा। बहुत अच्छा है, इसलिए मैं बता रही हूँ ये हर किसी को फायदा करेगा। बच्चे, बड़े, बुजुर्ग, जवान सभी लोग इसको खा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको किसी भी टाइप की कोई बीमारी नहीं है तो आप कभी बीमार नहीं पड़ोगे। आजकल दोस्तों शहरों में रहते हैं, बहुत ज़्यादा ड्यूटी हो जाती है, नौकरी लग जाती है तो शहरों पर रहते हैं। शहर में इतना अच्छा खाना पीना बन नहीं पाता क्योंकि सारी केमिकल युक्त चीज़ें आप खाते हो। इस चूरन को बनाइए अपने हाथों से बिना मिलावट के और खाइए। आप जो कब्ज के लिए, गैस के लिए, घुटने दर्द, कमर दर्द, नसों के लिए आप दवाइयाँ खाते हैं, दवाइयाँ ना खा करके इसको खाइए। ये आपके शरीर में कैल्शियम, आयरन, विटामिन सारे पोषक तत्व देगा। ये जो चूरन है आपके बालों के लिए अच्छा है, आपके आंखों की रोशनी बढ़ाएगा, आपके याददाश्त को बढ़ाएगा, आपको आपके शरीर में एनर्जी लाएगा। अगर आप अस्सी साल के हैं तो आप अपने आप को चालीस साल का महसूस करेंगे। ये मैं बोल रही हूँ और नहीं आप विश्वास है, खा के देख लेना, आठ दिन में ही आपको अगर इसका रिजल्ट ना मिल जाए तो मैं वीडियो बनाना ही छोड़ दूंगी। आप देखिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए, यहाँ पे आपको खाना कैसे वो भी मैं आपको बता दूं। आपको इसमें से एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम, दोनों टाइम आपको सुबह सबसे पहले आपको खाली पेट लेना है एक चम्मच ये चूरन गर्म पानी के साथ, गुनगुने पानी के साथ में सुबह शाम दोनों टाइम, सुबह खाली पेट और शाम को खाना खाने के एक घंटे पहले आपको इस चूरन को ले लेना है गर्म पानी के साथ में। या आप पहले चूरन खा लीजिए और फिर पानी पी लीजिए, या फिर पानी में डाल करके खा लीजिए, जैसे भी आपको समझ में आए उस तरीके से आप एक चम्मच चूरन, एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम दोनों टाइम खाइए और नियम से खाइए। आप नियम से खाएंगे आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेगा। मैं सच बोल रही हूँ, अगर आपको विश्वास ना हो तो इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ना, आपको पूरा पता चल जाएगा, क्योंकि ये सारी देसी चीज़ें हैं, घरेलू चीज़ें हैं, बहुत ही फायदेमंद होती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके फैमिली में कोई बीमार ना पड़े तो इस चूरन को बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए। इसको आप एयर टाइट डब्बे में भर करके रख लीजिए, ये छः महीने सात महीने बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जो बड़े बुजुर्ग हैं आप खाइए, जो भी लोग हैं सभी लोग खा सकते हैं, खाइए। आप कभी भी जीवन में ना तो बीमार पड़ेंगे, ना आपके शरीर से कहीं भी कैल्शियम आयरन विटामिन कमज़ोर होगा, ना आपकी हड्डियां कमज़ोर होंगी। इससे आपकी हड्डियां भी मजबूत बनेगी, आंखों की रोशनी बढ़ेगी। जिन बच्चों के चश्मा लगा है, बड़ों के चश्मा लगा है, आप देखना उतर जाएगा।